आइए जानते हैं आज की कुछ अंतर्राष्ट्रीय खबरों को। पहले एक नजर आज की हेडलाइंस पर। 24 इंटू सेवन फॉर 2047 सामने आई बीजेपी के संकल्प पत्र की थीम। गोवा में पांच साल की बच्ची से बलात्कार के बाद हत्या, बिहार के दो मजदूर गिरफ्तार। आंध्र प्रदेश के सीएम जगन मोहन रेड्डी पर हमला, हुए घायल, काफिले पर भी पथराव। सलमान खान के घर के बाहर फायरिंग, बाइक से आए थे दो शूटर, पुलिस ने बढ़ाई सुरक्षा। सरकार देश में बनेगी तो बिहार के लोगों को 200 यूनिट मुफ्त बिजली कैसे? RJD के घोषणा पत्र में है बड़ा झोल। ईरान ने 14 दिन बाद किया बदले वाला अटैक, इजराइल पर दागे 200 मिसाइल और ड्रोन। पाकिस्तान के बलूचिस्तान में हमलावरों ने 9 लोगों को चलती बस से उतारा, अपहरण के बाद गोली मारकर की हत्या। लाइव शो से पहले पत्नी दो साथियों के साथ गोलियों से भूने गए, 36 साल से अनसुलझी है मौत की गुत्थी। अक्षय टाइगर की बड़े मियां छोटे मियां ने बनाया रिकॉर्ड, दो दिनों में किया कमाल। और सैम करन का 19वां ओवर तो सिमरोन हेटमायर का गजब फिनिश। भारतीय जनता पार्टी लोकसभा चुनाव 2024 के लिए आज अपना घोषणा पत्र जारी करेगी। पार्टी अपने मैनिफेस्टो को संकल्प पत्र कहती है। बीजेपी का घोषणा पत्र प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की उपस्थिति में दिल्ली में पार्टी मुख्यालय में जारी किया जाएगा। लोकसभा चुनाव 2024 के लिए पहले चरण का मतदान 19 अप्रैल को होगा। देश में सात चरणों 19 और 26 अप्रैल, 7, 13, 20 और 25 मई और 1 जून को लोकसभा चुनाव के लिए मतदान होंगे। नतीजे 4 जून को घोषित किए जाएंगे। भाजपा अपने घोषणा पत्र में देश के विभिन्न विभागों के विकास पर ध्यान केंद्रित कर सकती है। गोवा में अपने ही बेटे की हत्या का आरोप झेल रही एआई एक्सपर्ट सूचना सेठ की क्रूरता के बाद एक दूसरा दिल दहला देने वाला मामला सामने आया है। यहां पर पांच साल की एक मासूम बच्चे के साथ पहले बलात्कार किया गया, उसके बाद दरिंदों ने उसे मौत की नींद सुला दी। इस मामले की जांच कर रही पुलिस ने शनिवार को बिहार के रहने वाले दो मजदूरों को गिरफ्तार किया है। जानकारी के मुताबिक ये सनसनीखेज वारदात दक्षिण गोवा के वास्को शहर में शुक्रवार को हुई है। यहाँ कंस्ट्रक्शन साइट के पास रह रहे दो मजदूरों ने एक दूसरे मजदूर की बेटी के साथ ये जघन्य अपराध किया है। वारदात के बाद बच्ची घटनास्थल के पास बेहोश पड़ी मिली थी। उसे सरकारी अस्पताल ले जाया गया, जहां डॉक्टरों ने उसे मृत घोषित कर दिया। इसके बाद परिजनों ने पुलिस को सूचना दी और ये दोनों बिहारी मजदूर पुलिस के हत्थे चढ़े।
आंध्र प्रदेश के सीएम जगन मोहन रेड्डी पर हमला हुआ है। इस हमले में वह घायल हुए हैं। सीएम के काफिले पर भी पथराव हुआ है। इसका वीडियो भी सामने आया है। आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री वाई एस जगन मोहन रेड्डी उस समय घायल हो गए जब वो अपनी मेमथा सिद्धम बस यात्रा के हिस्से के रूप में विजयवाड़ा से गुजर रहे थे। एक अज्ञात व्यक्ति ने गुलेल का इस्तेमाल करके गेंद जैसा पत्थर फेंका। सीएम को सिंहनगर में विवेकानंद स्कूल केंद्र के पास बाईं भौं के ठीक ऊपर पत्थर लगा। इस दौरान उनके गहरे घाव हो गए। इस हमले में सीएम की आंख बाल बाल बच गई। बॉलीवुड अभिनेता सलमान खान के बांद्रा स्थित गैलेक्सी अपार्टमेंट के बाहर चार राउंड फायरिंग की गई है। यह हवाई फायरिंग सुबह लगभग चार बज के पचास मिनट पर दो अज्ञात लोगों ने की। दोनों शूटर बाइक से आए थे और चार राउंड फायरिंग करने के बाद भाग गए। फिलहाल किसी के घायल होने की सूचना नहीं है। पुलिस ने सलमान खान के आवास पर सुरक्षा बढ़ा दी है। इस फायरिंग के बाद मुंबई क्राइम ब्रांच के साथ बांद्रा पुलिस की टीम मौके पर पहुँची है। साथ ही फॉरेंसिक टीम भी मौके पर जांच के लिए पहुँच गई। वहीं गैलेक्सी अपार्टमेंट के बाहर सड़क के दोनों तरफ लगे सीसीटीवी फुटेज को पुलिस ने अपने कब्जे में लेकर जांच कर रही है। बताया जा रहा है कि डीसीपी भी मौके पर पहुँचे हैं। लालू यादव की पार्टी राजद ने शनिवार 13 अप्रैल को अपना घोषणा पत्र जारी किया। इसमें 24 वादे किए गए हैं। राजद का घोषणा पत्र लोकसभा चुनाव को लेकर कम, विधानसभा चुनावों को लेकर ज्यादा दिख रहा है। दरअसल इसमें कुछ वादे ऐसे किए गए हैं जिन्हें राज्य सरकार पूरा कर सकती है। राज्य का घोषणा पत्र में बिहार की जनता को 200 यूनिट फ्री बिजली देने का वादा किया गया है। यह वादा आम आदमी पार्टी की तर्ज पर किया गया है। अरविंद केजरीवाल ने इसे दिल्ली में लागू किया और पंजाब में ऐसे ही दावे करके सरकार बनाई थी। सवाल ये है कि क्या ये वादा केंद्र सरकार पूरा कर सकती है? इसमें बड़ी आशंका नजर आती है। दरअसल केंद्र सरकार की ओर से फैसला पूरे देश को ध्यान में रखकर लिया जाता है। ऐसे में सिर्फ बिहार के लिए इस तरह की विशेष सुविधा करने से देश के अन्य राज्यों के साथ नाइंसाफी हो जाएगी। इस समय दुनिया में कई मोर्चों पर युद्ध लड़े जा रहे हैं। इसी बीच ईरान ने आधी रात को इजराइल पर मिसाइल और ड्रोन अटैक किया है। ईरान ने इजराइल पर 200 से ज्यादा अलग-अलग तरह के ड्रोन हमले किए। इसमें किलर ड्रोन से लेकर बैलिस्टिक मिसाइल और क्रूज मिसाइलें शामिल है। जेरूसलम सहित इजराइल के कई शहरों में धमाकों और सायरन की आवाज सुनी जा रही है। पूरे देश की किलाबंदी कर दी गई है। इजरायली सेना ने एयर डिफेंस सिस्टम को एक्टिवेट कर दिया है। सेना को हाई अलर्ट कर दिया गया है। कहा जा रहा है कि ईरान अगले कुछ घंटों में इजराइल पर और ज्यादा मिसाइल अटैक कर सकता है। इजराइल पर अंधाधुंध हमले कर रहे ईरान ने दो टूक कहा है कि ये इजराइल के लगातार किए जा रहे उसके अपराधों की सजा है। ईरान की सेना ने बयान जारी कर हमले को सही बताया है।
अफगानिस्तान और ईरान बॉर्डर से सटे दक्षिण पश्चिम पाकिस्तान के बलूचिस्तान में बंदूकधारियों ने एक बस से नौ लोगों का अपहरण करने के बाद उनकी गोली मारकर हत्या कर दी। जानकारी के मुताबिक एक अलगाववादी समूह बलूच लिबरेशन आर्मी ने पाकिस्तान के साउथ वेस्ट में बलूचिस्तान प्रांत में हमले की ज़िम्मेदारी ली है। रॉयटर्स के मुताबिक हमलावरों ने एक बयान में कहा है कि मारे गए लोग खुफिया कार्यकर्ता थे। साथ ही ये बात मानने से भी अस्वीकार किया कि सभी लोग ईरान मजदूर के लिए जा रहे थे। वहीं प्रधानमंत्री शहबाज शरीफ ने हत्यारों की निंदा की है। नेटफ्लिक्स पर 12 अप्रैल को फ़िल्म अमर सिंह चमकीला रिलीज़ हो चुकी है। ये फ़िल्म बनाई गई है पंजाब के दलित फोक सिंगर अमर सिंह चमकीला पर, जिन्हें पंजाब का एल्विस प्रेस्ली कहा जाता था। लुधियाना के छोटे से गाँव दुबरी में जन्मे अमर एक इलेक्ट्रीशियन थे, लेकिन उनमें एक अनोखा टैलेंट था। वो एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर, प्रेम प्रसंग पति पत्नी के शारीरिक रिश्तों पर गाने बनाते थे। उनके ये गाने पंजाब की शादियों की पहली पसंद हुआ करते थे। पॉपुलैरिटी इतनी थी कि रोज उन्हें किसी न किसी शादी में गाने बुलाया जाता था। कहा तो ये भी जाता था कि अगर अमर सिंह चमकीला व्यस्त होने पर गाने से इनकार कर देते तो शादियाँ तक टाल दी जाती थी, लेकिन जितने उनके चाहने वाले थे उससे कई ज़्यादा थे उन्हें नापसंद करने वाले। लोग उनके गानों पर झूमते थे, जबकि कई गुट उन्हें धमकी देते थे अगर अश्लील और डबल मीनिंग गाए तो उन्हें मार दिया जाएगा। और ऐसा ही हुआ। अमर सिंह चमकीला, उनकी पत्नी और दो साथियों को कॉन्सर्ट से पहले ही मौत के घाट उतार दिया गया। लेकिन रोचक बात यह है कि आज तक उनके मौत की गुत्थी नहीं सुलझ पाई है। अक्षय कुमार टाइगर श्रॉफ की फ़िल्म बड़े मियाँ छोटे मियाँ का दुनिया भर में बोलबाला है। फ़िल्म ईद के मौके पर रिलीज़ हुई है और दो दिनों में ही 50 करोड़ के क्लब में शामिल हो गई है। अक्षय टाइगर के ज़बरदस्त एक्शन को फैंस काफ़ी पसंद कर रहे हैं। फ़िल्म को मिक्स रिव्यू मिल रहे हैं। ईद के मौके पर बड़े मियाँ छोटे मियाँ सिनेमा घरों में रिलीज़ हुई है। फ़िल्म इंडियन बॉक्स ऑफ़िस के साथ विदेशों में भी अच्छा कलेक्शन कर रही है। फ़िल्म का दूसरे दिन का कलेक्शन सामने आ गया है। बड़े मियाँ छोटे मियाँ मल्टी स्टारड फ़िल्म है। अक्षय कुमार टाइगर श्रॉफ के साथ फ़िल्म में सोनाक्षी सिन्हा, मानुषी छिल्लर, अलाया एफ के साथ पृथ्वीराज सुकुमारन अहम किरदार निभाते नज़र आए हैं। पृथ्वीराज ने फ़िल्म में विलेन का किरदार निभाया है। विलेन बनकर पृथ्वीराज फैंस के दिल में बस गए हैं। पंजाब किंग्स और राजस्थान रॉयल्स के बीच आईपीएल 2024 में एक जबरदस्त हाई वोल्टेज मुकाबला देखने को मिला। अंतिम ओवर की पांचवीं गेंद पर जाकर मैच का रिजल्ट निकला और आरआर तीन विकेट से यह मैच अपने नाम करने में सफल रही। यह एक लो स्कोरिंग मैच रहा। दरअसल टॉस गंवाने के बाद पहले बल्लेबाजी करते हुए पंजाब ने राजस्थान के सामने एक रन का टारगेट रखा। इस टारगेट को हासिल करने के लिए आरआर को 119 गेंद लगी। वह लगभग यह मुकाबला हार गए थे, लेकिन आखिरी ओवर में सिमरोन हेटमायर ने टीम की लाज रखी और मैच जीता।